हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है इस बहुत ही बेहतरीन से सेशन में, जहां पर आज हम समझेंगे river man problem को। और उस स्टैंडर्ड से केसेस को समझने के लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि रिलेटिव मोशन का कॉन्सेप्ट क्या होता है, मतलब एक फ्रेम से दूसरे फ्रेम को ऑब्जर्व किस तरीके से किया जाता है। ना आपके पास जो भी वेलोसिटी, जिस मान लो मैं कार में बैठा हूं, दूसरी कार को देख रहा हूं, मेरी कार चल रही है, तो कोई नहीं, मेरी कार चल रही है, मैं अपनी वेलोसिटी दूसरे को प्रोवाइड करूंगा और देखूंगा वो कहां इधर उधर जा रहा है। ना ही river man बल्कि rain man के हो गए, प्रोलिजन ऑफ प्रोजेक्टाइल हो गया, मिनिमम डिस्टेंस ऑफ अप्रोच हो गया, ऐसे बहुत सारे केसेस और एनालॉजीज हैं जो कि रिलेटिव मोशन का जब कॉन्सेप्ट मोशन इन 2D में इन्वॉल्व होता है तो आती है। अगर मैं river man बोलूं या रिवर बोट बोलूं तो वो एक ही चीज है। बोट में आदमी बैठा है, बोट में मैन बैठा है, मतलब river boat problem भी अगर कोई बोले और तुम कंफ्यूज मत होना कि वो river man से अलग है, वो एक ही चीज है। कि velocity of A with respect to B का मतलब वीएम माइनस वीजी हो जाएगा। यहां पे देखो, अगर वो एनालॉजी लगाओगे तो आप कैसे इस चीज को एस्टैब्लिश कर पाओगे। तो फ्रेम इंट्रोडक्शन मेथड काफी हेल्पफुल होता है रिलेटिव मोशन के कॉन्सेप्ट समझने के लिए। हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है इस बहुत ही बेहतरीन से सेशन में, जहां पर आज हम समझेंगे river man problem को। सो मोशन इन टू डायमेंशन में रिलेटिव मोशन का जब कॉन्सेप्ट आता है, उसमें एक बहुत ही स्टैंडर्ड सा केस होता है ये river man problem. और ट्रस्ट मी, बहुत सारे स्टूडेंट्स को हमेशा कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती है इस बहुत सिंपल से कॉन्सेप्ट में, पता नहीं क्यों, क्योंकि शायद वो ढंग से इस चीज को समझते नहीं है, या जो प्रॉपर अप्रोच होनी चाहिए river man के सवालों को सॉल्व करने की और river man समझने की, शायद उसमें वो चीज लैक करते हैं। तो मेरी पूरी कोशिश रहेगी आज के इस सेशन में कि आप river man problem को बहुत डिटेल्ड तरीके से समझ लो, और साथ ही साथ मैंने सेशन को इस तरीके से डिजाइन किया है जिसमें मैक्सिमम स्टूडेंट्स को जहां जहां प्रॉब्लम फेस होती है, जहां जहां वो दिक्कत फेस करते हैं, उन सारी दिक्कतों को आज हम रिजॉल्व कर देंगे इस पूरे सेशन में, और उन सारी प्रॉब्लम्स की बातें भी करेंगे कि यार यहां पे ये प्रॉब्लम स्टूडेंट फेस करता है, ताकि वो चीजें अगर हमें आए तो हमें उनका तुरंत आंसर मिल पाए। सो शुरू करते हैं मोशन इन टू डायमेंशन के रिलेटिव मोशन का ये बहुत अमेजिंग सा कॉन्सेप्ट जो कि है river man problem. अब यहां पे देखो, कुछ स्टैंडर्ड से केसेस होते हैं, और उस स्टैंडर्ड से केसेस को समझने के लिए सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि रिलेटिव मोशन का कॉन्सेप्ट क्या होता है, मतलब एक फ्रेम से दूसरे फ्रेम को ऑब्जर्व किस तरीके से किया जाता है। तो अगर मैं पोजीशन की बात करूं, वेलोसिटी की बात करूं या एक्सेलरेशन की बात करूं, तो बड़ा सिंपल सा एक एप्लीकेशन होता है कि अगर मैं बात करता हूं position of A with respect to B या B with respect to A, ये कुछ इस तरीके से जाना जाता है, position of A with respect to B. So यहां पे एक फ्रेम इंट्रोडक्शन मेथड होता है जिसको आपको जानना बहुत जरूरी है कि हमें यहां पे एक फ्रेम इंट्रोड्यूस करना पड़ता है इनके बीच में, जैसे कि मैं ग्राउंड फ्रेम इंट्रोड्यूस करूंगा। जी यहां पे क्या है, ग्राउंड फ्रेम है, और ए और बी दो ऑब्जेक्ट्स हैं जिनकी पोजीशन है, और ग्राउंड की फ्रेम से दोनों की पोजीशन पता है, ग्राउंड से ओरिजिन से जहां से भी आप जानना चाहो। अब जैसे ही ग्राउंड फ्रेम इंट्रोड्यूस होता है, ये दोनों के साथ चला जाएगा और ये R A G plus R G B कहलाएगा, ठीक है।
अब देखो आप, position of A with respect to ground, ये सेंस बनाता है कि ग्राउंड पे कोई बैठा है उसने एक ही पोजीशन बताई, ये सेंस नहीं बताता। मतलब इसका क्या मतलब होता है, position of ground with respect to B. तो ground with respect to B नहीं होता, B with respect to ground होता है। तो हम यहाँ पे बी और जी को फ्लिप कर देते हैं और ये फाइनली हो जाता है R A G minus R B G. तो इस तरीके से मैं position of A with respect to B की वैल्यू पता कर सकता हूं एक फ्रेम इंट्रोडक्शन मेथड से। यह कहलाता है आपका फ्रेम इंट्रोड्यूस करना। इस मेथड को आप हमेशा याद रखना, क्योंकि बहुत बार ऐसे केसेस आते हैं जहां पे आपका स्टैंडर्ड चीज ना पता होगी, हो सकता है आपसे आरएजी पूछ रहा हो और आपको आरएबी और आरबीजी बता दिया हो। तो आरएजी पूछ रहा है, यहां पे बी फ्रेम नहीं है तो बी बीच में इंट्रोड्यूस करके मैं बाकी वैल्यूज निकाल सकता हूं। ये मेथडोलॉजी आपको पता होनी चाहिए। अब जैसे इस सवाल को, ये पर्टिकुलर केस को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं कि ओरिजिन के रिस्पेक्ट में मान लेते हैं यहाँ पे ऑब्जेक्ट ए है और उसकी पोजीशन कुछ इस तरीके से दी है, this is position of A with respect to, यहां कुछ नहीं दिया, मतलब ये या तो ओरिजिन है या ग्राउंड है। आर ए सिंपल दे दिया, मतलब किसी रेफरेंस फ्रेम के रिस्पेक्ट में एक ही पोजीशन बता दी जो कि इस तरीके से, ऐसी बी की बता दी। और अब मुझे पता करना है आर ए बी, मतलब position of A with respect to B, और जो कि हो जाएगी R A vector plus negative of R B vector, जैसा कि आप यहां पे देख सकते हो। आर ए जी वेक्टर क्या है यहां पे, ये आर ए वेक्टर है और इसको मैं ऐसा समझूंगा negative of R B vector, negative of R B vector, मतलब आरबीजी वेक्टर मेरा आरबी वेक्टर है यहाँ पे दिया हुआ, तो इसे मैं नेगेटिव ऑफ आरबी, मतलब मुझे इन दोनों का वेक्टर सम करना है, यानी एक वेक्टर तो ये रहा और दूसरा वेक्टर क्या हो जाएगा, दूसरा वेक्टर यही आपका उल्टा, इसी डायरेक्शन में आप जाओगे, ये आपका नेगेटिव ऑफ आरबी वेक्टर हो जाएगा। अब इन दोनों वेक्टर को अगर मैं ऐड करूंगा तो जो डायरेक्शन आएगा वो ये ना आके डायरेक्शन कुछ इस तरीके का रहता है, ये है मेरा direction, this is going to be my R A B vector. I think समझ में आ गया आप लोगों को। अब आर ए बी का एक सेंस भी समझो। आर ए बी का मतलब यह है कि तुम बी पे बैठे हो और तुम ए को ऑब्जर्व कर रहे हो, तुम बी पे बैठ के ए को ऑब्जर्व कर रहे हो, इसका सेंस होता है position of A with respect to B. इसी सिमिलर टर्म्स में आप और भी अदर क्वांटिटीज निकाल सकते हैं, जैसे आप velocity of A with respect to B भी निकाल सकते हैं, जो कि सिंपली ग्राउंड फ्रेम इंट्रोड्यूस करने के बाद इस प्रोसेस के बाद वापस इसी स्टेप पे आओगे तो V A G minus V B G हो जाएगा, राइट। ऐसी आप similarly acceleration of A with respect to B निकाल सकते हैं, यहां पे भी वापस ग्राउंड फ्रेम इंट्रोड्यूस करने के बाद ए ए जी माइनस ए बी जी हो जाएगा। तो ये मेथड्स हैं रिलेटिव एक्सेलरेशन, रिलेटिव वेलोसिटी और रिलेटिव पोजीशन निकालने के, और इनकी मेथडोलॉजी आपको समझ में आनी चाहिए। दो चीजें यहां पे इंपॉर्टेंट है, एक तो ये फ्रेम इंट्रोडक्शन वाला जो मेथड है कि ये फ्रेम इंट्रोडक्शन में कैसे करता हूं, इसको आपको पता होना चाहिए, ये बहुत हेल्पफुल रहता है स्टूडेंट्स के लिए। समझो, अगर ये आ जाता है तो आप काफी सवाल कर लेते हो। और दूसरा एक और बहुत इंपॉर्टेंट नोट यहां पे मैं लिखवाना चाहता हूं, जो रिलेटिव मोशन की नींव है रिलेटिव मोशन जिस पे बना हुआ है कि आप जिस फ्रेम से भी चीजों को ऑब्जर्व करोगे वो फ्रेम आप रेस्ट पे मानते हो। जैसे कि मैं ग्राउंड पे बैठ के एक ही पोजीशन देख रहा हूं, तो अब ग्राउंड पे मैं शांति से बैठा हूं या ओरिजिन पे हूं तो शांति से बैठा हूं, मैं मूव नहीं हो रहा, मैं अपनी वेलोसिटी एक्सेलरेशन को कंसीडर नहीं करता, और अगर इनकेस होती भी है तो मैं वो वेलोसिटी एक्सेलरेशन सामने वाले को प्रोवाइड कर देता हूं। जैसे यहां पे position of A with respect to B देखा तो बी की पोजीशन ये है, बी अपने आप को नहीं मान रहा, उसकी पोजीशन चेंज हो रही है, वो एज इट इज है, और यहां पे ए होगा जो यहां वहां मूव होगा। तो ये केस बड़ा इंपॉर्टेंट है आपको समझना कि the frame, the frame from which the frame from which motion is observed, motion is observed is at rest. आप उसे रेस्ट में कंसीडर करोगे, is at rest, आपको उसे रेस्ट में कंसीडर करके ही चीजों को सॉल्व करना। आपके पास जो भी वेलोसिटी, जिस मान लो मैं कार में बैठा हूं, दूसरी कार को देख रहा हूं, मेरी कार चल रही है, तो कोई नहीं, मेरी कार चल रही है, मैं अपनी वेलोसिटी दूसरे को प्रोवाइड करूंगा और देखूंगा वो कहां इधर उधर जा रहा है। तो ये कॉन्सेप्ट है रिलेटिव मोशन का। ये दो नींव है, एक तो फ्रेम इंट्रोडक्शन और एक ये रेस्ट में कंसीडर करना। अगर इन दो को आ गया तो आप सवाल काफी तरीके से सॉल्व कर सकते हो। ना ही river man बल्कि rain man के हो गए, प्रोलिजन ऑफ प्रोजेक्टाइल हो गया, मिनिमम डिस्टेंस ऑफ अप्रोच हो गया, ऐसे बहुत सारे केसेस और एनालॉजीज हैं जो कि रिलेटिव मोशन का जब कॉन्सेप्ट मोशन इन 2D में इन्वॉल्व होता है तो आती है। अब चलते हैं हमारे मेन कॉन्सेप्ट की तरफ जो कि है रिलेटिव मोशन इन टू डायमेंशन। इसमें दो केसेस होते हैं। एक केस होता है इसका एप्लीकेशन वन डायमेंशन में, जहां पे आप डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम मोशन ऑलरेडी देख चुके रहते हैं। क्लास टेंथ में मैथमेटिक्स में भी डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम के क्वेश्चन आते हैं, तो वो बेसिकली होता है river man problem in one dimension. और यहां पे आता है टू डायमेंशन का, जो कि हमें सॉल्व करना रहता है। अब टू डायमेंशन में दो बहुत ही स्टैंडर्ड से केस होते हैं। एक केस होता है यहां पे आपका मिनिमम डिस्टेंस वाला, मिनिमम सॉरी शॉर्टेस्ट टाइम वाला, एक होता है शॉर्टेस्ट टाइम वाला और एक होता है, एक होता है इसमें शॉर्टेस्ट टाइम वाला, shortest time to cross the river, और दूसरा केस होता है यहां पे नो हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट वाला। ये दो बेसिक केसेस होते हैं जिससे सवाल आते हैं neet में और काफी बार आ चुके हैं और हमें दोनों केसेस देखने हैं। इनके बारे में ऑलरेडी आप देख चुके रहते हो, आप अपनी प्रीवियस अर्लियर क्लासेस में भी और मोशन इन वन डी में भी समझ चुके रहते हो। अब आओ समझते हैं और कुछ ऐसे टर्म्स को जानते हैं जो कि स्टूडेंट के दिमाग में कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। तो फटाफट से सबसे पहले इनको जान लेते हैं। अब देखो, अगर मैं river man बोलूं या रिवर बोट बोलूं तो वो एक ही चीज है। बोट में आदमी बैठा है, बोट में मैन बैठा है, मतलब river boat problem भी अगर कोई बोले और तुम कंफ्यूज मत होना कि वो river man से अलग है, वो एक ही चीज है। अब यहां बात करते हैं velocity of man with respect to river. इसका क्या मतलब है? Velocity of man with respect to river की अगर मैं बात करता हूं तो वो हो जाता है velocity of man with respect to river VMR, ठीक है। और इसको मैं velocity of man with respect to river भी बोल सकता हूँ, velocity of man in still water भी बोल सकता हूँ। मतलब पानी चल रहा है तो river की फ्रेम से कोई बैठा है वो देख रहा है, या पानी रुका हुआ है उसकी फ्रेम से देख रहा है, मतलब ये एक ही चीज है। Velocity of man in still water बोलोगे मतलब आप वीएमआर की बात कर रहे हो। Next case, a man can swim means velocity of man in still water. कभी-कभी दिया रहता है man can swim with 5 kilometre per hour, तो इसका अर्थ भी क्या है, velocity of man with respect to river, ठीक है। नेक्स्ट केस पे आते हैं, man is swimming means velocity with respect to ground. Man is swimming with 5 kilometre per hour, इसका मतलब है velocity of man with respect to ground. ये टर्मिनोलॉजीज हमें पता होनी चाहिए क्योंकि neet में सवाल टर्मिनोलॉजीज पे भी आ जाता है, कभी-कभी आता है और हमेशा समझ में नहीं आता। Velocity of man with respect to river is equal to the difference of velocity of man and velocity of river. अब ये क्या है इसके बारे में बताता हूं। तो देखो पूरा का पूरा यहां गेम ये रहेगा कि आपको velocity of man with respect to river, तीन चीजें यहां पे पता करनी रहती है। एक तो velocity of man with respect to river, एक हो जाएगा velocity of man with respect to ground, और तीसरा velocity of river with respect to ground. इन तीनों का पूरा गेम है। Velocity of river with respect to ground आप समझ ही गए होंगे, ये वो वेलोसिटी है जिसके साथ नदी आगे की तरफ चल रही है, ये वो वेलोसिटी है जिसको जमीन पे खड़ा हुआ एक आदमी मैन के मोशन को डिटरमाइन करेगा। मतलब ये जो वेलोसिटी है ये रियल में हमें बताएगी कि वो पर्सन बोट हो या वो पर्सन स्विम कर रहा हो, वो जा किस डायरेक्शन में रहा है। तो हमें मेनली इस चीज को कैलकुलेट करना रहेगा, हमें मेनली इस चीज को कैलकुलेट करना रहेगा क्योंकि इसके कैलकुलेशन पे ही मैं वो जो दो चीजें मैंने आपको बताई, शॉर्टेस्ट टाइम और नो हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट, उसको बता सकता हूं। तो यही चीज मुझे कैलकुलेट करनी है और ये रहेगा velocity of man with respect to river given. अब इस चीज को कैलकुलेट करने का तरीका क्या है, फ्रेम इंट्रोडक्शन से आओ देखते हैं। सो वीएमजी मुझे कैलकुलेट करना, बीच में यहाँ एक फ्रेम नहीं दिख रही जो कि river है, इंट्रोड्यूस किया तो देखो ये हो जाएगा velocity of man with respect to river plus velocity of river with respect to ground. अगर आप देखोगे तो फ्रेम इंट्रोडक्शन ने देखो आपको कितना अच्छा एनालिसिस दे दिया, ये दोनों ही चीजें एकदम लागू होती है और सेंस भी बनाती है। क्या velocity of man with respect to river sense बनाता है? सोचो इस चीज को, क्या river में बैठ के मैन की स्पीड बताई जा सकती है? बिल्कुल बताई जा सकती है। क्या velocity of river with respect to ground sense बनाता है? बिल्कुल बनाता है। ग्राउंड पे खड़े होकर हम देख सकते हैं नदी कितनी स्पीड से जा रही है। तो वीएमजी निकालने के लिए मुझे इन दोनों को बस ऐड करना है। तो जो लोग हमें से ये समझते हैं कि velocity of A with respect to B का मतलब वीएम माइनस वीजी हो जाएगा, यहां पे देखो अगर वो एनालॉजी लगाओगे तो आप कैसे इस चीज को एस्टेब्लिश कर पाओगे। तो फ्रेम इंट्रोडक्शन मेथड काफी हेल्पफुल होता है रिलेटिव मोशन के कॉन्सेप्ट समझने के लिए। I think आप सभी को ये चीज समझ में आ चुकी है। ठीक है सर, अगर मैं मैन की बात करूं जो कि स्विम कर रहा है, तो अगर मान लो मैं बोट की बात करता हूं, जैसा मैंने आपको बताया river बोट और river man एक ही चीज होती है। तो अगर दिया हुआ velocity of boat with respect to river, इसका मतलब velocity of boat in still water ही है, ये velocity of boat with respect to river ही है।
Boat can row means velocity of boat with river. Again boat is moving, इसका मतलब velocity of boat with respect to ground. अगर ये स्टेटमेंट दे रहा है मतलब ग्राउंड पे खड़े होके कोई बोल रहा है। Velocity of boat with respect to river का मतलब क्या हो जाएगा, वापस इस पे आता हूं कि वेलोसिटी ऑफ, यहां पे भी तीन चीजें, वीबीआर, वीबीजी और वीआरजी, ये चीज आपको पता है, ये भी चीज आपको पता है, ये भी चीज आपको पता है, सिमिलर केस। और मुझे मेनली ये बताना पड़ेगा, इसी के साथ मैं बता पाऊंगा कि यार जमीन से खड़ा हुआ आदमी क्या देख पा रहा है कि बोट का मोशन या स्विमर का मोशन कैसा जा रहा है। तो मुझे अगर ये कैलकुलेट करना है फ्रेम इंट्रोडक्शन से, बीच में रिवर इंट्रोड्यूस करूंगा, ये हो जाएगा velocity of boat with respect to river plus velocity of river with respect to ground. ठीक है, अब देखो, अब आते हैं river man problem या river boat problem को समझने में कि होता क्या है। तो देखो आपके सामने केस क्या रहता है कि एक बोट है, एक बोट है या स्विमर है, आप एक बोट मान लो, एक बोट है। अब ये बोट यहां से उधर जाना चाह रही है। अब यहां पे दो केसेस बनेंगे, दो केसेस बनेंगे, सुनना ध्यान से। पहला केस बनता है यहां पे कि मुझे सबसे शॉर्टेस्ट टाइम में जाना है, दूसरा केस यहां पे बनता है कि मुझे नो हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट में जाना है। दोनों केसेस बताता हूं क्या है। शॉर्टेस्ट टाइम के लिए आप ये समझ सकते हो कि मुझे इस ए पॉइंट से दूसरे बी पॉइंट पे जाना है सबसे कम समय में, ये आपका शॉर्टेस्ट टाइम वाला केस बन गया। और दूसरा कि मैं यहां से चालू हूं तो मैं डायरेक्टली ऑपोजिट साइड, मतलब ये पूरी नदी है आपकी, ऑपोजिट साइड में यहीं पहुंचूं, ना यहां पहुंचूं ना यहां पहुंचूं, वो वाला केस है। तो यहां पे दो केसेस हैं, उनको समझना है। अब उन दोनों को समझने की तरीका यहां पे ये है कि ये चीजें कौन बताएगा कि आप सबसे जल्दी पहुंचे या आप ऑपोजिट एंड पे पहुंचे कि नहीं पहुंचे। इस चीज को पता करने के लिए मुझे क्या पता करना पड़ेगा, मुझे पता करना पड़ेगा velocity of boat with respect to ground. Simple सी चीज, जमीन पे खड़ा हुआ एक आदमी, जमीन पे खड़ा हुआ एक आदमी मुझे बताएगा ये मेरा ऑब्जर्वर है, ये मेरा ऑब्जर्वर है, और यही मुझे बताएगा कि हाँ आप ऑपोजिट एंड पे पहुंचे हो या आप सबसे कम समय पहुंचे हो। मतलब मुझे ये चीज पता होनी चाहिए, ये मुझे चीज पता होनी चाहिए। अब इस चीज को मैं कैसे एनालिसिस करूंगा, इसको मैं पता कर सकता हूं दो वेक्टर सम को जोड़ के, यानी वीबीआर वेक्टर और वीआरजी वेक्टर। ठीक है, मतलब मुझे वेक्टर सम करना पड़ेगा और यहां पे वेक्टर्स जो हैं वो एंगल पे होंगे, बिल्कुल सही बात। अब यहां पे वेक्टर सम का एक बहुत ही स्टैंडर्ड सा तरीका यूज किया जाता है, शायद ये कंफ्यूजन का भी एक एलिमेंट हो जाता है स्टूडेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू में कि तरीका वेक्टर सम का ये होता है कि देखो वेक्टर सम करने के आपको दो तरीके पता है, एक तो ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन और एक पैरेललोग्राम लॉ ऑफ एडिशन। बिल्कुल सही बात। अभी triangle law of addition, parallelogram law of addition यहां ना यूज करके हम एक और स्टैंडर्ड अप्रोच यूज करते हैं जिसमें हम कंपोनेंट्स निकाल के जितने भी वेक्टर्स हैं उनको उन दो एक्सिस के अलोंग तोड़ देते हैं जो कि एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो। मतलब यहां पे अगर मान लो ये वीबीआर वेक्टर, ये वीआरजी वेक्टर, तो मैं वीबीआर को तोड़ के ऐसी दो स्टैंडर्ड एक्सिस मैंने बना ली एक्स और वाई, और मेरे जितने भी वेक्टर्स हैं, एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पांच हो, मैं पांचों वेक्टर्स को दो एक्सिस के अलोंग तोड़ देता हूं जो कि एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो, और फिर उनका नेट रिजल्ट निकाल देता हूं। ये बहुत स्टैंडर्ड तरीका है और इसको काफी जगह यूज किया जाता है। नेट फोर्स अगर आपको इलेक्ट्रोस्टैट्स क्लास ट्वेल्थ में निकालना हो तब भी ये यूज किया जाता है। एक चार्ज पे बहुत सारे फोर्स लग रहे हैं, रिजल्टेंट निकालना है, यही प्रोसेस यूज किया जाता है। सबको दो एक्सिस के अलोंग ब्रेक डाउन कर देते हैं और इससे हेल्प ये हो जाती है कि final answer under root of A square plus B square होता है। इन दोनों के अप्रोच आ गया, बड़े आसानी से आंसर आ जाता है। वही अप्रोच हम यहाँ पे भी यूज करते हैं और वो हमें काफी हेल्प करती है ये पूरे केस को एनालाइज करने में। कैसे, अब देखो सुनो, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे बोट है और बोट ने मान लेते हैं ये डायरेक्शन चूज किया विथ रिस्पेक्ट टू river, मतलब velocity of boat, velocity of boat आप यहाँ देख सकते हो, velocity of boat with respect to river किधर आ रही है, वेलोसिटी ऑफ बोट कुछ इस डायरेक्शन में आ रही है, ठीक है सर, ओके। नदी जो थी, नदी तो आगे की तरफ जाएगी, ये रही नदी, ये रही नदी, आप देख सकते हो नदी आगे की तरफ जा रही है और नदी की स्पीड ये रही वीआरजी, बोट की स्पीड ये रही वीबीआर। अब मुझे क्या करना है, मुझे इन दोनों वेक्टर को जोड़ना है, तो मैं तरीका ये करूंगा, मैं इस वीबीआर को दो कंपोनेंट के अलोंग ब्रेक डाउन कर दूंगा। एक कंपोनेंट इस वीबीआर का ये हो जाएगा, ठीक है, एक कंपोनेंट वीबीआर का ये हो जाएगा और एक कंपोनेंट वीबीआर का ये हो जाएगा। This is going to be one component, और इसको एज इट इज रहने दूंगा क्योंकि ये एक्स के अलोंग ही है। अच्छा ठीक है, अब यहां पे मान लेते हैं जो वीबीआर था वो वर्टिकल से थीटा एंगल पे था, तो ये कंपोनेंट कितना हो जाएगा, ये कंपोनेंट बेसिकली मेरा हो जाएगा VBR cos of theta, और ये वाला जो कंपोनेंट होगा वो हो जाएगा VBR sin of theta. इस चीज को मैं जरा यहां पे प्लॉट कर देता हूं। तो अब मेरे पास अल्टीमेटली मुझे इन दोनों वेक्टर्स को जोड़ना था, तो मेरे पास अल्टीमेटली क्या है, मेरे पास ये वीआरजी वेक्टर हो गया, इधर मेरे पास VBR sin of theta हो गया और इधर मेरे पास VBR cos of theta हो गया। अब देखो जो ग्राउंड की फ्रेम से वेलोसिटी है बोट की, वो ये तीन डिटरमाइन करेंगे, मानते हो कि नहीं मानते? बिल्कुल सर। अब अगर ये तीन डिटरमाइन करेंगे तो जरा इसकी डिटेलिंग में जाते हैं। बोट को उस पार कौन करवाएगा, बोट को उस पार कौन करवाएगा? उसकी वो वाली वेलोसिटी जो कि शायद वर्टिकल के अलोंग होगी, वही उस पार करवा सकती है, क्योंकि ये दोनों कितना भी चाहें ये बस हॉरिजॉन्टल के अलोंग ही मूव करा सकते हैं। तो ऐसे सेगमेंट करने से एक फायदा ये हो गया, हमें ये पता चल गया कि बोट के पास मात्र एक वेलोसिटी है उस पार करने वाली, और वो है वीबीआर कॉस थीटा। सिंपल सी चीज। और बोट को दाएं या बाएं, वो इधर पहुंचेगी इधर पहुंचेगी, जो भी लेफ्ट राइट मोशन होगा वो कौन करवाएगा, वो ये दोनों मिलके बताएंगे। अगर ये ज्यादा होगा उधर जाएगी, ये ज्यादा होगा इधर जाएगी। शायद आप लोगों को समझ में आया। तो यहां पे अब मैं क्या करूंगा, ये पूरे मोशन को दो एक्सिस के अलोंग ब्रेक डाउन करके समझूंगा, एक हॉरिजॉन्टल मोशन और एक वर्टिकल मोशन। अब मेरे पास क्या केस रहेगा, मैं river boat problem को एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलोंग ब्रेक डाउन करके समझूंगा और उस चीज से जानूंगा कि क्या हो सकता है। जैसे कि मैं यहां पे क्या करूंगा, देखो यहां पे वही नदी थी, ये नदी थी, नदी में एक वेलोसिटी थी, एक तो ये हो गई, कितनी हो गई वीबीआर कॉस ऑफ थीटा, और ये इधर हो गई वीआरजी और इधर हो गई वीबीआर साइन ऑफ थीटा। अब जो बोट को क्रॉस करवाएगा, नदी पार करवाएगा, वो कौन सा होगा? वो मोशन होगा बेसिकली, वो कौन डिटरमाइन करेगा? ये। सो बोट की velocity of boat with respect to ground का वाई कंपोनेंट जो होगा that is going to be VBR cos of theta, और velocity of boat with respect to ground का एक्स कंपोनेंट जो होगा वो कितना हो जाएगा? वो हो जाएगा वीआरजी में मान लेता हूं ज्यादा है तो towards right VRG minus VBR sine of theta. बिल्कुल सही बात। अब मुझे क्या चाहिए, सबसे पहला केस देखते हैं। मुझे चाहिए सबसे पहला केस कि मुझे यहां से यहां तक जाने का टाइम पता करना है, time taken to cross the river, time taken to cross the river. सबसे पहली चीज मुझे ये पता करनी है कि what is going to be the time, time taken to, time taken to cross the river. बताओ जरा क्या टाइम होगा, बताओ जरा क्या टाइम होगा भाई। Time taken to cross the river simple सी चीज है, ये नदी में मान लेता हूं डी विड्थ की है, तो जो टाइम टेकन होगा कितना हो जाएगा, time will be equal to जो भी डिस्टेंस है डी डिवाइडेड बाय जो भी वेलोसिटी हो रही है वीबीआर कॉस थीटा। सिंपल सी चीज, ये हो जाएगा मेरा टाइम, इतने समय में क्रॉस कर जाऊंगा। अब अगर मुझे इस समय को मिनिमम बनाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा? अगर मान लो मुझे ये मिनिमम बनाना है, if, if T wants to become T minimum, तो मिनिमम करने के लिए क्या करोगे? या तो डी को कम कर दो या फिर इसको बहुत बढ़ा दो। डी को कम तुम्हारे हाथ में है नहीं है, विड्थ ऑफ the river तुम चेंज कर नहीं सकते, इसको मैक्सिमम कर सकते हो तो मैक्सिमम पे ही चल रही है। तुम थीटा को थोड़ा बहुत ऑल्टर करके भी शायद चीजें हासिल कर सकते हो, तो थीटा को ऐसा करो ताकि कॉस थीटा मैक्सिमम हो जाए। कॉस थीटा मैक्सिमम मतलब कॉस थीटा की वैल्यू वन, तो थीटा इक्वल टू कितना हो जाए, theta is equal to zero हो जाए। अगर थीटा की वैल्यू जीरो हो जाएगी तो कॉस थीटा वन हो जाएगा और टाइम तुम्हारा मिनिमम हो जाएगा। तो यहां से मैं एक मिनिमम टाइम कैलकुलेट कर सकता हूं और मिनिमम टाइम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, डी अपॉन वीबीआर के बराबर। सोचने वाली बात यह है कि ये एस्टैब्लिशमेंट हो कब रहा है? ये एस्टैब्लिशमेंट तब हो रहा है, मिनिमम टाइम का केस तब एस्टैब्लिश हो रहा है जब जो एंगल बन रहा है that is equal to zero. अगर आप देखोगे ध्यान से, यहां जो एंगल बन रहा है, आपने देखा था वीबीआर इधर था, अब वीबीआर वर्टिकल के साथ बेसिकली जीरो डिग्री का एंगल बना रहा है, मतलब जो बोटमैन है, जो बोट के चालक हैं, उन्होंने बोट को डायरेक्टली ऊपर की तरफ डायरेक्ट किया, क्योंकि वो थीटा जो आप ये देख रहे थे, डायरेक्शन क्या था पहले, डायरेक्शन कुछ ये था, डायरेक्शन पहले कुछ ये था, थीटा था, अब वो थीटा जीरो हो गया, मतलब वीबीआर जो है वो इस डायरेक्शन में जा रहा है, वीबीआर जो है इस डायरेक्शन में जा रहा है और वीआरजी इधर जा रहा है, वीआरजी इधर जा रहा है। शायद आप लोग सब समझ पा रहे हो। ये एस्टैब्लिशमेंट होगी तब जाके आपका मिनिमम टाइम रीच होगा। ठीक है सर, ओके। अच्छा, मिनिमम टाइम में अल्टीमेटली ऑब्जेक्ट पहुंचेगा कहां पे, चलो उसकी बात कर लेते हैं। तो जो वीबीजी है, यहां पे खड़ा हुआ आदमी जो था वही बताएगा कि आप कहां पहुंच रहे हो, ये जमीन पे खड़ा हुआ आदमी, मतलब वीबीआर और वीआरजी का जो नेट कंपोनेंट होगा ये यही होगा आपका velocity of boat with respect to ground. और ये आप देख सकते हो सीधे कुछ इस डायरेक्शन में, मतलब आप यहाँ पहुंचोगे, यहाँ पे आप यहाँ से चालू हुए थे लेकिन आप पहुँच यहाँ रहे हो ऑपोजिट बैंक में। अब ये जो है ये चीज कहलाती है मेरी हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट, ये चीज कहलाती है मेरी हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट, कि मैं यहाँ से चालू हुआ बट मैं यहाँ ना पहुँच के यहाँ पहुँचा, तो ये डिस्टेंस कितना है ये कैसे पता करूँगा? आराम से पता कर लेंगे। हमें दाएँ बाएँ कौन मूव करा रहा था, ये वाली चीज। तो हमें समय पता है क्या? हाँ जी हमें समय पता है, इतने समय में मैंने मिनिमम टाइम क्रॉस कर लिया है, इतने टाइम में मैंने मिनिमम टाइम में यहाँ से यहाँ पहुँच चुका हूँ। तो इसी समय में जो हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट होगी वो कितनी हो जाएगी? हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट जो होगी, जो हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट होगी that is going to be जो भी आपकी वेलोसिटी है अलोंग एक्स। अब क्योंकि यहाँ थीटा इक्वल टू जीरो हो गया तो ये चीज जीरो हो जाएगी, ये कैंसिल हो जाएगा, मात्र वीआरजी रही, मात्र वीआरजी रही into minimum time. Minimum time कितना? डी अपॉन वीबीआर। ये हो गया मेरा हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट, ये हो गया मेरा हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट। I think आप सभी को समझ में आ चुका है कि मिनिमम टाइम में जो हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट होगा वो कितना होगा और वो किस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। ये एनालिसिस है आपका सबसे पहला, जहाँ पे मैंने इसके माध्यम से मिनिमम टाइम का केस निकाला कि time taken to cross the river, उसमें मिनिमम टाइम कैसा होता है, जो पहला केस बता चुका हूँ, और वहाँ पे हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट कितनी होगी। अब चलते हैं अगले भाग पे। अगला भाग बेसिकली है आपका, जब मुझे चाहिए कि मैं यहाँ से चालू हूँ और मैं यहीं पहुंचूं, जब मैं यहाँ से चालू हूँ और यहीं पहुंचूं, मतलब मुझे ये केस जानना है, case, case of no horizontal drift, no horizontal drift वाला मुझे केस जानना है। इस केस में क्या होगा, तो यहाँ देखो वापस रिवर बनाते हैं, वापस रिवर बनाते हैं। क्या किया था हमने, ये वी बी आर कुछ इस तरीके के था, इसका हमने वर्टिकल कंपोनेंट निकाला था, ये वाला कंपोनेंट निकाला था, ये वाला कंपोनेंट निकाला था। अब देखो जो ये वाला कंपोनेंट था कितना था, वी आर जी, वी आर जी, ये जो कंपोनेंट था ये कितना था, वी आर जी, ये सिंपल वी आर जी था आपका, velocity of river respect to ground. अगर मैं इस कंपोनेंट की बात करूँ तो ये जो कंपोनेंट था ये कौन सा था, ये थीटा था, ये मेरा V B R cos of theta, ये मेरा था V B R sine of theta. अब सुनो ध्यान से, आप क्या चाहते हो, आपकी बोट डायरेक्टली यहाँ पहुँचे, आप चाहते हो ग्राउंड की फ्रेम से मुझे बोट सीधे सीधे जाके यहाँ पहुँचे, हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट ना हो। अब ये जरा ध्यान से सोचो, आपको लेफ्ट या राइट मूव कौन करा रहा है, आपको लेफ्ट या राइट कौन मूव करा रहा है, आपकी velocity of boat with respect to ground का जो एक्स कंपोनेंट है वही मूव करा रहा है, यानी V R G minus V B R sine of theta जो है, वही आपको मूव करा रहा है लेफ्ट या राइट। तो अगर यही चीज if VBG along x ही आपका जीरो हो जाता है, यानी that is, that is VRG minus VBR sine of theta zero के बराबर, यानी VRG is equal to VBR sine theta हो जाता है, मतलब लेफ्ट वाली वेलोसिटी राइट के बराबर हो जाती है, तो आपकी नो हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट आएगी। सो इस सिनेरियो में the horizontal drift, then drift, then drift will be equal to zero, horizontal drift zero हो जाएगी। तो इसके लिए थीटा कितना होगा, इसके लिए थीटा कितना होगा, थीटा आओ कैलकुलेट करते हैं। जो थीटा होगा इस सिनेरियो में, यहां से आप देख सकते हो साइन थीटा की वैल्यू आ जाएगी आपकी VRG upon VBR के बराबर, यानी थीटा की वैल्यू आ जाएगी sine inverse VRG upon VBR के बराबर। समझ में आया? इतना थीटा रहेगा, मतलब आप जब चल रहे हो, आप जब चल रहे हो तो आपको ये इंश्योर करना है कि वर्टिकल से आप इतना थीटा बना के चलो। आपको इंश्योर करना है, बोट में बैठे हुए हो आप, ग्राउंड की फ्रेम से नहीं, आप बोटमैन हो रिवर के, आपको इंश्योर करना है वर्टिकल के साथ आप इतना एंगल बना के चलोगे तो आप सीधे ऑपोजिट एंड पे पहुंचोगे और आपकी हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट शून्य के बराबर होगी। ये केस होता है नो हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट का। ये दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट केस होता है। पहला होता है शॉर्टेस्ट टाइम का, ये वाला जो मैंने बताया आपको मिनिमम टाइम का, एक ये केस और ये केस, यही दो मेजरली इंपॉर्टेंट केस हैं आपके river boat problem में। आई सपोज इन दोनों ही केसेस से आपको एक काफी अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिल गई होगी। अब बाकी जो रह जाती हैं चीजें वो रह जाती है क्वेश्चन। तो आओ सवाल करते हैं कुछ एआईपीएमटी के, जिससे हमें एक अच्छा एनालिसिस मिले कि किस टाइप के सवाल आते हैं। क्वेश्चन ये है कुछ इस तरीके का कि a person swims in a river aiming to reach exactly opposite point on the bank of a river. Opposite point मतलब हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट जीरो चाहिए। His speed of swimming is 0.5 meter per second at an angle 120 degree with the direction of flow of water. The speed of water in stream is. देखो केस कुछ इस तरीके का है, ये रिवर है, यहां पे मान लेते हैं रिवर कुछ इस तरीके से जा रही है और इसने हमें रिवर की स्पीड नहीं दी है, स्पीड ऑफ वाटर स्ट्रीम यही हमसे पूछ रहा है, वीआरजी हमें बताना है, हमें वीआरजी ही बताना है। इस चीज उसने बता दी कि जो स्पीड ऑफ स्विमिंग है, स्विमिंग मतलब velocity of river with boat with respect to river बोलो या फिर swimmer with respect to river, ये 120 डिग्री का एंगल बना रही है और इसकी स्पीड जो है वो है 0.5 मीटर पर सेकेंड, ये है 0.5 मीटर पर सेकेंड। अब चाहते ये है कि ये ऑपोजिट एंड पे पहुंचे, चाहते ये है कि ये ऑपोजिट एंड पे पहुंचे, मतलब ये यहां पहुंचे, इनका डायरेक्शन कुछ इस तरीके का हो। अब मुझे बहुत अच्छे से पता है कि इस वेलोसिटी को, ये मेरी क्या हो जाती है, velocity of boat with respect to river, right. इसका ये जो कंपोनेंट आता है ये वाला, और एक जो कंपोनेंट आता है ये वाला, ये एंगल 90 डिग्री हो जाएगा तो ये 30 डिग्री हो जाएगा, तो ये जो कंपोनेंट होगा कितना हो जाएगा 0.5 sine of 30 और ये वाला जो कंपोनेंट होगा 0.5 कॉस ऑफ 30। अब ये वाला जो कंपोनेंट है अगर इसके बराबर होगा तो इस बोट के पास बस एक वर्टिकल वेलोसिटी होगी और ये यहां पहुंचेगी, अभी जस्ट मैंने समझा है। सो, अगर बोट को डायरेक्टली ऑपोजिट पॉइंट पे पहुंचना है तो वीआरजी की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? That should be equal to 0.5 into sine of 30। Sine 30 की वैल्यू होती है 1 by 2, 1 by 2 into 1 by 2 यानी कि 1 by 4 metre per second, that is 0.25 metre per second. कौन सा ऑप्शन सही है आप देख सकते हैं, option number C is the correct answer over here and that is going to be the correct answer. I think आप लोगों को समझ में आया। सिंपल सा एनालिसिस है, क्वेश्चन की लैंग्वेज को डिकोड करना। ये केस बेसिकली था आपका नो हॉरिजॉन्टल ड्रिफ्ट का। ऐसे एक और क्वेश्चन एक देखते हैं। ये क्वेश्चन बेसिकली ये बोल रहा है the speed of a boat is 5 kilometre per hour in still water. ठीक है, velocity of boat with respect to river बता दिया 5 kilometre per hour. It crosses a river of width 1 kilometre along the shortest possible path in 15 minute. सबसे छोटे रास्ते से वो 15 मिनट में पहुंची। The velocity of river water is. अब शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ कौन सा होगा, सोचो जरा, शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ कौन सा होगा? यहां से अगर कोई बोट को जाना है तो शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ यही वाला होता है, सिंपल यही वाला होगा। Speed of the boat they the 5 kilometre in still water, मतलब वो वीबीआर बता रहे हैं, वीबीआर जो दे दिया उन्होंने 5 kmph है, 5 किलोमीटर पर आवर। अब अगर उसे ऑपोजिट एंड शॉर्टेस्ट पाथ के अनुसार जाना है तो मतलब वीबीआर कुछ इस डायरेक्शन में होनी चाहिए, आप सभी को पता है, राइट। और विड्थ कितनी दे दी, 1 किलोमीटर, राइट, 1 किलोमीटर दे दी। साथ ही साथ along the shortest possible path in 15 minute, 15 minute में उसे उधर पहुंचना है। Velocity of river water is, river water की वेलोसिटी कितनी होगी हमें ये पता करना है। river वाटर की वेलोसिटी कितनी होगी हमें ये पता करना है। चलो आओ देखते हैं। अब अगर मान लो ये थीटा एंगल से इधर जा रहा है, ये थीटा एंगल से इधर मूव कर रहा है, तो इसका जो एक कंपोनेंट होगा कितना हो जाएगा, VBR cos of theta होगा, और ये वाला जो कंपोनेंट होगा कितना होगा, VBR sine of theta होगा। river आगे की तरफ जा रही है वीआरजी, और आप लोगों को पता है VBR sine theta VRG के बराबर होना चाहिए। For the boat, for the boat to move along shortest path, along shortest path, VBR, VBR sin of theta basically आपका VRG के बराबर होना चाहिए, राइट। मतलब बोट के पास नेट वेलोसिटी बस ये होनी चाहिए, ये दोनों तो बराबर होने चाहिए, तभी वो सीधे जाएगा। अब VBR cos theta की वैल्यू गिवन है, कैसे गिवन है? क्योंकि ये बता दिया 1 किलोमीटर वो कितनी देर में ट्रैवल कर रहा है, 15 मिनट में। टाइम कितना है, 15 मिनट, यानी VBR cos of theta जो हो जाएगा that is going to be whatever is the width of the river divided by time, simple. VBR की वैल्यू गिवन है 5 into cos of theta is equal to d दिया हुआ है, कितना d दिया है 1, और टाइम कितना दिया 15 मिनट। अब 15 मिनट को आर में कन्वर्ट करोगे तो 1 बाय फोर आर, ये 4 ऊपर जाएगा, कॉस थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी that will turn out to be 4 by five. And I think आप सभी को पता है कि 4 बाय फाइव कॉस थीटा तब होता है जब थीटा की वैल्यू हो जाती है 37 डिग्री के बराबर।
Cos theta four by five तब होता है जब थीटा की वैल्यू 37 डिग्री होती है, स्टैंडर्ड केस होता है। और 37 डिग्री पे साइन थीटा की वैल्यू कितनी होती है? Three by five. सो शायद अब वीआरजी की वैल्यू पता चल जाएगी। वीआरजी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वीआरजी जो कि था आपका VBR sine theta, VBR sine theta, so VBR हो जाएगा 5 इंटू ये हो जाएगा साइन ऑफ 37, ये हो जाएगा 5 इंटू थ्री बाई फाइव जो कि फाइनली हो जाएगा थ्री के एम पी एच। ये हो गया मेरा velocity of river with respect to ground. This is going to be my final answer. So correct answer यहाँ पे क्या है? Correct answer is option number C. CBSE AIPMT 1998 का क्वेश्चन, ठीक है। सो आई थिंक ये दोनों ही सवालों से आपको river man problem से रिलेटेड अच्छा खासा एनालिसिस मिल गया। देखो यार, यहाँ पे सिंपल सी चीज ये होती है, क्वेश्चन को डिकोड करना, क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझना आना चाहिए कि पूछ क्या रहा है, और वो शायद मैंने आपको कॉन्सेप्ट में समझा दिया कि यहाँ पे कौन से दो केसेस होते हैं और उन दो केसेस को किन-किन भाषाओं में लिखा जा सकता है। सिंपल ही सवाल आते हैं, लैंग्वेज थोड़ी प्रॉब्लम देती है, और अगर कॉन्सेप्ट आप लोगों को डीपली समझ में आया, फ्रेम इंट्रोडक्शन समझ में आता है, और साथ ही साथ जो वेक्टर एनालिसिस मैंने यूज किया नेट रिजल्टेंट निकालने के लिए वो समझ में आता है, तो river man में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो इसी के साथ इस सेशन का एंड करते हैं, एंड आई सपोज आज इस सेशन को समझ के आपको river man के प्रॉब्लम बहुत अच्छे से समझ में आएँगे। कोई भी और फर्दर डाउट आता है आप कमेंट्स में मुझे बताओ, आई ट्राई माय बेस्ट कि मैं उसे रिजॉल्व कर पाऊँ। कोई भी और क्वेश्चन आता है कमेंट्स में आप लिख सकते हो, I personally try to answer them. मिलते हैं एक अगले अच्छे कॉन्सेप्ट वीडियो में जिसमें आपके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करूँगा और फटाफट से उसका सोल्यूशन दूँगा। So I sign off with this note, thank you and bye bye.